नमस्कार, Lead India News में आपका स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर तरुणा एस गौड़। टेक्नोलॉजी ने हमें बहुत फास्ट बनाया है, हमारे जीवन को बहुत आसान किया है, लेकिन वहीं कहीं ना कहीं ये तकनीक हमें मुसीबतों में भी फंसा सकती है। इसी टेक्नोलॉजी का एक पार्ट है कि हम जब भी मोबाइल पर देखते हैं कोई मैसेज आया है तो उसको हम फॉरवर्ड कर देते हैं या फिर हम अपनी पसंद की चीज़ों को भी उसमें डाउनलोड करके रखते हैं। लेकिन अगर वो चीज़ें अच्छी हैं, सच्ची हैं, सही हैं तो उनको रखना, फॉरवर्ड करना कोई अपराध नहीं है। लेकिन अगर वो गलत कंटेंट है, अश्लील कंटेंट है, ख़ास तौर से अगर वो चाइल्ड पोर्नोग्राफी से जुड़ा हुआ कंटेंट है तो इसमें बहुत सख्त सज़ा का प्रोविज़न है। अगर ऐसा कोई है मामला तो उसके अंदर पॉक्सो एक्ट और आईटी एक्ट 2000 की जो सेक्शंस हैं वो अप्लाई होते हैं और इसमें कठोर सज़ा का प्रावधान है। हाल ही में एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग केस सामने आया। ये मामला साल 2019 का था। इस मामले में मद्रास हाई कोर्ट ने एक व्यक्ति को चाइल्ड पोर्नोग्राफी अपने मोबाइल में डाउनलोड करने और रखने के बावजूद भी उसे बरी कर दिया था। लेकिन बहुत सारी एनजीओज इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट पहुंची और जब मामले की सुनवाई हुई तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हाई कोर्ट ने जो फैसला दिया था, यानी इस व्यक्ति को बरी कर दिया था, वो एक गंभीर गलती थी। पोर्नोग्राफी हमेशा से ही एक ऐसा विषय रहा है जो हमेशा से ही बहुत ही छुपा हुआ विषय है, जिस पर बहुत ज़्यादा बात नहीं की जाती और जब बात नहीं की जाती तो हमें नहीं मालूम होता कि हमें इस पर क्या करना है, क्या सही है, क्या गलत है। अगर मान लीजिए गलती से भी आपके मोबाइल के अंदर चाइल्ड पोर्नोग्राफी है तो उसे तुरंत डिलीट कर दीजिए, वरना आप भी मुसीबत में पड़ सकते हैं। मद्रास हाई कोर्ट ने तो ऐसा माना था कि जिस व्यक्ति के ऊपर ये आरोप लगा उसकी उम्र 28 साल की थी, उसके ऊपर आरोप लगा कि उसने चाइल्ड पोर्नोग्राफी डाउनलोड की। लेकिन मद्रास हाई कोर्ट ने कहा कि इस व्यक्ति ने क्योंकि ऐसा काम पहली बार किया था और ना ही इसने किसी बच्चे को इसके लिए इस्तेमाल किया, यानी कि ये अपराध नहीं है, और ना ही इस व्यक्ति ने इस पोर्नोग्राफी को किसी और से शेयर किया, तो लिहाजा इस नाते उन्होंने इसको थोड़ी रियायत दी। मद्रास हाई कोर्ट के जस्टिस आनंद वेंकटेश ने थोड़ा इस पर और टिप्पणी करते हुए कहा कि जेन जी को पोर्नोग्राफी देखने की लत है, तो ऐसे में आज के समय में उनको जागरूक करने की आवश्यकता है, ना कि उन्हें दंडित करने की आवश्यकता है। तो इसी नाते उस वक्त साल 2019 में जब ये केस चला, 11 जनवरी को जस्टिस आनंद वेंकटेश ने इस व्यक्ति को बरी कर दिया। लेकिन जब एनजीओ सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई, उन्होंने इसके खिलाफ याचिकाएं लगा दी, तो इस पर पुनः सुनवाई हुई और सुप्रीम कोर्ट की तीन जजों की पीठ ने इस पर गंभीरता से सुनवाई की और उन्होंने टिप्पणियां भी की कि किस तरह से ये एक अपराध है, गंभीर अपराध है।
हालांकि हमारे देश में पोर्न साइट निजी स्पेस में देखना कोई अपराध नहीं है, इसी नाते शायद इस व्यक्ति को ये फ़ायदा मिला होगा कि उसने निजी स्पेस में वो साइट देखी थी। लेकिन इस पर सुप्रीम कोर्ट की पीठ ने कहा कि ऐसा करना तब तक अपराध नहीं है जब तक कि ये कंटेंट बाल यौन हिंसा या फिर महिलाओं के साथ हिंसात्मक अपराध से जुड़ा हुआ ना हो। अगर ऐसा कोई कंटेंट है तो उसके ऊपर आईटी एक्ट 2000 की सारी सेक्शंस अप्लाई होती हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इस तरह का जो अपराध है, यानी जो कंटेंट कोई भी बच्चों से संबंधी यौन एक्टिविटीज़ का कंटेंट कोई व्यक्ति देखता है तो उसके ऊपर पॉक्सो की एक्ट 15 1 2 3 ये एप्लीकेबल होती है, जो कि दंडनीय अपराध है। अगर कोई भी व्यक्ति ऐसा कर रहा है तो उसको सज़ा मिलेगी। इतना ही नहीं, अगर कोई व्यक्ति इसको, इस वीडियोस को डाउनलोड करता है या फिर फॉरवर्ड करता है या फिर अपने मोबाइल में रखता भी है तो उसके ऊपर आईटी एक्ट की भी धाराएं लगेंगी। अगर इस मामले में वो एक बार इस काम को करते हुए पकड़ा जाता है तो उसके ऊपर तीन साल की सज़ा और पाँच लाख का जुर्माना है। और अगर इसी काम को वो दोबारा से करता है तो उस केस में पाँच साल की सज़ा और दस लाख तक का जुर्माना है। तो कुल मिलाकर इस पर काफ़ी कठोर प्रोविजंस हैं। इसके अलावा इस केस में एक और महत्वपूर्ण टिप्पणी की सुप्रीम कोर्ट ने। उन्होंने कहा कि हमारी संसद को इस शब्द में भी संशोधन करना चाहिए। जब हम यूज़ करते हैं चाइल्ड पोर्नोग्राफी तो इसको बदल देना चाहिए। अब समय आ गया है इसे चाइल्ड पोर्नोग्राफी ना कहकर चाइल्ड सेक्सुअली एक्सप्लॉयटेशन जैसे शब्दों का इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि शब्दों का भी बड़ा प्रभाव होता है। अगर हम चाइल्ड पोर्नोग्राफी कह रहे हैं तो ये एक तरीके से बच्चों के संबंध में एक गलत शब्द ही है, उनके ऊपर बुरा असर पड़ता है। लेकिन अगर संसद इस पर एक्ट करती है और इसको संशोधित कर देती है तो फिर ये एक तरीके से साफ-साफ अपने नाम से ही गलत दिखाई देगा, यानी कि इसमें बाल यौन अपराध और अश्लील कंटेंट जो कि बच्चों से जुड़ा हुआ है, इस तरह के शब्दों का इस्तेमाल होना चाहिए। तो अगर आप भी कोई भी कंटेंट बिना सोचे समझे देख लेते हैं, अपने मोबाइल में रखते हैं या फॉरवर्ड करते हैं, तो इस गलती को मत कीजिएगा।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।